Sanjeev Agarwal साहब, आप सब जानते ही हैं उन्हें, तीन दशक से ज़्यादा का उनका बाजार का एक्सपीरियंस है। फिलहाल दुबई में हैं और फंड्स मैनेज करते हैं अल्ट्रा हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स के लिए। बाजार में अच्छा कनेक्शन है, बाजार के लेवल्स पकड़ने की उनकी बहुत ही अच्छी ग्रास्प है, बॉटम अच्छी तरह पकड़ लेते हैं। बाकी एसेट क्लासेस में क्या चल रहा है वो भी काफ़ी क्लोजली सर ट्रैक करते हैं। तो सिर्फ इक्विटी मार्केट्स ही नहीं but bond market, currency market, वहाँ पर क्या चल रहा है, इवन गोल्ड और बाकी कमोडिटीज़ सर ट्रैक करते हैं। आ, सर बहुत बहुत शुक्रिया आज Zee Business को अपना वक्त देने के लिए। थोड़ा क्योंकि नया फाइनेंशियल ईयर भी शुरू हो रहा है, एक आउटलुक वहाँ से करते हैं शुरुआत। आज तो थोड़ा रीबाउंड आ रहा है बट पिछले कुछ समय से बाजार थोड़े मूड खराब हुआ हुआ है। बैंकिंग क्राइसिस दे लीजिए, इंटरेस्ट रेट्स की बात कर लीजिए, थोड़ा अदानी ग्रुप में भी इश्यूज हुए थे। अब आउटलुक क्या बन रहा है? ये सारी क्राइसिस थोड़ा पीछे हो गई हैं, आगे का आउटलुक कैसा बनता है?
गुड मॉर्निंग दीप। ये लास्ट टाइम जब मेरा इंटरेक्शन हुआ था आपसे 25 जनवरी को, तब भी मैंने बताया था कि एक्चुअली मार्केट यूएस का मार्केट का हम बात करें, जैसे ग्लोबल मार्केट है, हमारा इंडियन मार्केट भी लगभग उसे फॉलो करता है, तो it has been very strong. आप देखिए कितने ख़राब न्यूज़ आ गए, एस बैंक हो गया, सिग्नेचर बैंक डूब गया, Credit Suisse was taken over, but market तो लगातार ऊपर ही जा रहा है। और ये हमने कहा भी था। आप देखिए 13 अक्टूबर को इसका एक इन्फ्लेशन का डेटा आया था जब बॉटम बनी थी एस एंड पी में चौंतीस सौ इक्यानवे की, और वहाँ से लगभग 20 परसेंट ये ऊपर चढ़ गया। तो क्लोजिंग बेसिस पे 20 परसेंट नहीं हुआ, इसलिए बुल मार्केट का अभी नहीं हुआ है। अदरवाइज एवरी अदर थिंग, कितनी भी ख़राब न्यूज़ आ जाए, थोड़ा सा करेक्शन आता है, उसके बाद तेज़ होता है। और मैंने ये पहले भी कहा था कि यूएस मार्केट क्योंकि गिरा बहुत ज़्यादा था, हमने आउट परफॉर्म किया था, अब इस राइज में यूएस मार्केट आउट परफॉर्म करेगा। और हमने एस एंड पी का टारगेट जो है पचपन सौ का दिया हुआ है अगले पंद्रह से अठारह महीने में, और मेरे ख्याल से इस साल के एंड में भी नए ऑल टाइम हाई पे तो होना ही चाहिए, करीब पाँच हज़ार। ये एक्चुअली हमारी व्यू जो मार्केट का कंसेंसस व्यू है उससे लगभग अपोजिट है, जो मोस्टली लोग देखते हैं तीन हज़ार का लेवल देखते हैं। हाँ, हम इसमें एक देना चाहेंगे, अभी ये जो बॉटम बना था अड़तीस सौ आठ का, शायद ये ना टूटे, मगर सैंतीस सौ पैंसठ जो है वो एक बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल डिसाइडर है। इसके नीचे मार्केट जाना नहीं चाहिए, अगर जाता है तो स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा, तो उस समय अपना व्यू चेंज करने की ज़रूरत पड़ेगी, अदरवाइज़ कोई व्यू नहीं है, हर फॉल पे लेना है और उसमें करना है। और नैस्डैक जो है वो अब आउट परफॉर्म करेगा। ये मैं पिछले चार महीने से कह रहा हूँ कि नैस्डैक जो है वो आउट परफॉर्म करेगा। आपने कल परसों भी देखा, जनरली इस रैली में जितने भी फॉल आ रहे हैं वो सब डाउ जोन्स उनको लीड कर रहा है, और जितने भी राइज आ रहे हैं नैस्डैक लीड कर रहा है। और एस एंड पी आप समझते हैं कि दोनों का एक्चुअली एवरेज ही है, एक ब्रॉडर इंडेक्स है, तो वो दोनों का एक एवरेज की तरह परफॉर्म करता है, नैस्डैक से थोड़ा कम और डाउ से थोड़ा ज़्यादा। ओवरऑल अब हम आते हैं Indian markets पे। तो Indian market में जो स्ट्रक्चर थे ये अठारह आठ सौ सतासी से गिरना शुरू हुआ है। अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो ये जो पिछला बॉटम बना था सोलह सात सौ सैंतालीस पॉइंट सेवन का बना था और ये जो दिसंबर में पीक बना था ये इकतालीस दिन का रैली था। और इस वेडनेसडे को, डे बिफोर यस्टरडे, हमने एक कॉल दिया भी था मेरे लिंक्डइन पे भी और मेरे जो चैनल्स हैं उन पे भी मैंने एक बाय कॉल दिया था एस एंड निफ्टी पे और for a new all time high and I expect कि ये न्यू ऑल टाइम हाई है ये दो से तीन महीने में आ जाएगा। आई एक्सपेक्ट कि दो महीने के अंदर ही आ जाना चाहिए। निफ्टी जो है वो उन्नीस हज़ार क्रॉस करना चाहिए और बैंक निफ्टी करीब पैंतालीस हज़ार जाना चाहिए। आप देखें कि जो रैली बनी थी इकतालीस दिनों में और बयासी दिन वेडनेसडे को पूरे हो रहे थे फॉल के, और वो पूरा फॉल रिकवर नहीं कर, रिट्रेस नहीं कर पाया था ट्वाइस द टाइम. अब इसमें क्या है, अगर आप देखें ये न्यू वेव या इलियट वेव में अगर आपका जो इम्पल्सिव वेव होती है वो हमेशा फास्ट होती है और कम टाइम लेती है, और जो करेक्टिव वेव होती है वो ज़्यादा टाइम में भी फुल्ली रिट्रेस नहीं कर पाती। तो ये बहुत क्लियर था कि ये करेक्टिव वेव है और इतने पास था, ये सत्रह हज़ार का लेवल सात सौ सैंतालीस के इतना पास है, जब आपको ऊपर दो हज़ार पॉइंट का है और केवल ढाई सौ पॉइंट का आपका रिस्क है। हमने तो साढ़े आठ सौ के आसपास भी बाय सिग्नल दिया था एक वीक टेन डेज पहले कि आप सात सौ सैंतालीस के नीचे स्टॉप लॉस रख के लीजिए। तो overall like people are quite distraught, काफ़ी परेशानी हुई है ट्रेडर्स को, हर बार विप्सा हुआ है। अगर आप देखेंगे निफ्टी में ये हर बार सपोर्ट से एक बार बाउंस किया है, मगर जो मेन रेजिस्टेंस को क्रॉस करने की बजाय फिर से एक गिरा है और पिछले सपोर्ट को तोड़ के नेक्स्ट लेवल का जो सपोर्ट है उस पे हुआ है।
हम्म
ये अठारह पाँच सौ से ऐसा हुआ, फिर सत्रह आठ सौ पे हुआ, फिर सत्रह तीन सौ पे हुआ और फाइनली सोलह आठ सौ पे हुआ।
जी।
तो ये जो पूरा पैटर्न है एक सेवन लेग पैटर्न है, न्यू वेव का एक स्पेशल अलग पैटर्न है जो इलियट वेव में नहीं होता है, इट्स कॉल्ड डायमेट्रिक। तो वो जी लेग जो है वो आई थिंक वेडनेसडे को ख़त्म हो गया। और अगर आप देख रहे हैं पिछले तीन चार दिन से एक रेंज में साइडवेज था, एक 109 से लेके सवा नौ, सोलह नौ सौ पच्चीस के बीच में आखिरी के आधे घंटे में बहुत तेज़ी से तोड़ा। अब पिछले वीक का हाई भी तोड़ गया है 225 के ऊपर।
हम्म। कह रहे हैं कि बेसिकली जो एक हाँ।
तो I don't think कि अब कोई भी ऐसा पैटर्न नहीं बचा है कि जो इसमें खरीदने का हम ना सोचें।
अंडरस्टूड सर। तो एक दो बातें जो क्लियर सर की तरफ से आ रही हैं, एक तो अब यहाँ से सेलिंग प्रेशर नहीं आएगा और जो रिकवरी आएगी वो काफ़ी तेज़ आएगी। तीन महीने में अगर आप 19,000 प्लस के टारगेट्स दे रहे हैं सर, तो ज़बरदस्त रिकवरी के मूड में दिख रहा है बाजार यहाँ से। तो फिर कहाँ से लीडरशिप आएगी सर? अगर मौका बन रहा है तो फिर कहाँ पर पैसा लगाना चाहिए?
देखिए, लीडरशिप मेरे को लगता है नैस्डैक बहुत बुलिश है और ये चीज़ रब ऑफ करेगी आईटी सेक्टर में। आईटी सेक्टर ने बहुत बड़ा करेक्शन दिया है और time wise, price wise, it is just still it is making base. थोड़ा सा राइज होता है फिर गिर जाता है, मगर हर गिरावट में खरीदने की है। और एक बार जब फाइनल ब्रेकआउट होगा, जब ये मेरे को लगता है निफ्टी सत्रह आठ सौ के ऊपर जाता है, उसके बाद कुछ रेजिस्टेंस, मतलब एक फुली एंड फाइनल कंफर्म हो जाता है कि we have reversed for good. And उस समय आईटी सेक्टर और पीएसयू बैंक्स, जो पर्टिकुलरली ये छोटे बैंक्स हैं, इसमें एक बहुत अच्छी रैली आई थी एंड पिछले तीन महीने से लगातार उसका रिट्रेस कर रहे हैं। जो रैली केवल पंद्रह दिन में बनी थी उसका उन्होंने दो ढाई महीने में रिट्रेस किया है और वो पूरी रैली अभी तक रिट्रेस नहीं हुई है। सिमिलरली एंड जो पीक बनी थी अभी, जैसे देखें पंजाब एंड सिंध बैंक में, आज उसका आधा हो गया है, चवालीस रुपए का बाईस रुपए पे मिल रहा है। तो मेरे को लगता है कि जो रैलीज बनी थी उसके ऊपर भी जाएगा तो मिनिमम हंड्रेड परसेंट के टारगेट्स तो बनते हैं। एक साल का भी व्यू लेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट रिटर्न मेरे को बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग अपॉर्चुनिटी लगता है। आपको मैं तीन चार बैंक्स के नाम दे देता हूँ। एक यूको बैंक है, इंडियन ओवरसीज़ बैंक है, सेंट्रल बैंक है, पंजाब एंड सिंध बैंक है एंड येस बैंक है। ये पांच बैंक मेरे काफ़ी, मतलब इसमें रिस्क एंड रिवॉर्ड के बेसिस से अच्छा है। इसमें करेक्शन जो है डीप हुआ है। अदरवाइज यूनियन बैंक जो है उसमें बहुत कम, कंपैरेटिवली कम हुआ है, बट वो काफ़ी पॉजिटिव है। इंडियन बैंक काफ़ी पॉजिटिव है, उसमें करेक्शन कम हुआ है। बट यहाँ पे आपको रिटर्न जो है वो बहुत ज़्यादा दिखेंगे। जो छोटे बैंक हैं सब बीस पच्चीस रुपए की रेंज में है और येस बैंक जो है उसमें करीब पच्चीस का ही बना, बट मेरे को अल्टीमेटली येस बैंक लगता है कि तीस बत्तीस की रेंज जो है सारे इन्वेस्टर को एक बार मिलनी चाहिए एक साल के अंदर। और बहुत सारे लोग अभी उनका वो भी ख़त्म हो गया है, लॉक इन भी, तो I think nobody should be selling it here कि जस्ट बिकॉज लॉक इन ख़त्म हो गया है, इसको होल्ड करिए, लॉन्ग टर्म होल्ड कीजिए, एक साल डेढ़ साल रहे, मगर आपको तीस का भाव मिलेगा।
हम्म। चलिए, तो अच्छे व्यूज, अच्छी अपॉर्चुनिटी थोड़ा बैंक्स में बन रही है, आईटी में भी सर का योगदान है। Mid cap small cap space में कुछ पसंद आ रहा है सर?
देखिए, ये सारे शेयर्स मिड कैप्स में ही हैं। एक मेरे को दो शेयर्स पे एक एस्ट्रल लिमिटेड एक पैटर्न बना रहा है, it's very good share to buy, क्योंकि इसमें मेरे को लगता है इक्कीस सौ बाईस सौ का टारगेट आपको अगले छः महीने में मिल जाना चाहिए। Cements are looking good. I C A C C ये अदानी सागा की वजह से काफ़ी बुरी तरह गिर गया है, बट आई एक्सपेक्ट कि इसका ढाई हज़ार पौने तीन हज़ार तक भी हो सकता है, जो अगर आप देखें सोलह सौ से ढाई हज़ार बहुत अच्छा प्राइस है। मगर कोई शॉर्ट टर्म ट्रेडर के लिए इतना इजी स्टॉक नहीं है मैनेज करना, क्योंकि वोलेटिलिटी बहुत है। बट एक इन्वेस्टर के हिसाब से ICICI like ACC and Ambuja अच्छे हैं। और इवन प्राइवेट बैंक के बारे में मैंने नहीं कहा, उसमें एसीसी, आईसीआईसीआई, एक्सिस बैंक और इंडसइंड बैंक, तीनों बैंक मेरे को काफ़ी अच्छे लगते हैं। Steel metals will perform quite well, अगर अपटर्न आता है तो ऐसा तो होता ही नहीं कि मेटल परफॉर्म नहीं करें, तो इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेस भी अच्छा करेगी, मेटल अच्छा करेंगे, obviously cement will do well, real estate is likely to do well. तो मेरे को ऐसा बहुत सारे सेक्टर नहीं लगते कि जो खराब। मिड कैप स्पेस में अगर आप देखेंगे तो पब्लिक सेक्टर मिड कैप्स वो भी काफ़ी अच्छा करेंगे, apart from public sector banks. जो दूसरी पब्लिक सेक्टर यूनिट्स हैं उन पे भी ध्यान रखिए, B H E L, B E L और दूसरी जो मिड कैप्स हैं पब्लिक सेक्टर स्पेस में, I think they will perform quite well.
Understood sir. तो अच्छी खासी बास्केट सर ने आपको दे दी है, कई सारे नाम्स की डायरेक्ट रिकमेंडेशन भी दे रहे हैं। बैंक्स पर बहुत बड़ा भरोसा है, private banks specially mid cap हो या लार्ज कैप, वहां से भी आपको अच्छी गेंस आएंगी। थोड़े और कंपनीज पीएसयूज भी पसंद आ रही है। बहुत बहुत शुक्रिया अग्रवाल साहब आज Zee Business को अपना वक्त देने के लिए। बाजार पर आउटलुक और क्लियर बात है।
हाँ, मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा।
जी सर, जी जी,
हाँ दीप, गोल्ड के बारे में बहुत लोगों का व्यू रहता है। गोल्ड में मैं बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ।
हम्म,
जनरली लोग अगर अभी देखें मार्केट में इस टाइप की र्यूमर चलनी शुरू हो गई है कि पचहत्तर हज़ार हो जाएगा साल के एंड तक। मेरे को नहीं लगता कि गोल्ड जो है वो मेरी जो टारगेट है दो हज़ार, दो हज़ार पचास के अंदर ही ये पीक आउट हो जाएगा और प्रोबेबली दो हज़ार उसके बाद सत्रह सौ के नीचे मैं देखता हूँ इसे। और ये जो रैली है ये विद इन अ मंथ यानी अप्रैल के बियॉन्ड नहीं जानी चाहिए। अगर ये इक्कीस सौ के ऊपर जाता है तब हम अपनी व्यू को थोड़ा चेक करेंगे, but ninety percent I am very very sure कि ये मार्केट जो है uh, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। हाँ, उन्नीस सौ के नीचे जाने पे uh, अगर गोल्ड उन्नीस सौ के नीचे जाता है तो इट विल बी कंफर्म्ड कि रिवर्सल हो रहा है और वो सत्रह सौ के नीचे है। तो I don't थिंक कि
समझ गया सर। तो बेसिकली बेसिकली बात सर की क्लियर है कि मार्केट ऊपर जाएगी, गोल्ड नीचे जाएगी और 1900 के नीचे तो तेज बिकवाली आ सकती है। 1700 के अब गोल्ड के लोअर टारगेट आ रहे हैं, आगे गोल्ड की रैली नहीं है बट बाजार नए हाई की तरफ जाने की तैयारी में। अग्रवाल साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर, आज कुछ बढ़िया मूड करने के लिए बाजार का और आगे का ज़बरदस्त आउटलुक बाजार पर भी देने का।